तो एक और धमाकेदार एसएमई कंपनी अपना आईपीओ लेकर आ गई है दोस्तों, जिसका नाम है Cellecor Gadgets Limited. ये कंपनी इनकॉर्पोरेट हुई थी 2020 में, यानी कि करीबन तीन साल पुरानी ये कंपनी है। तो आइए जानते हैं इस कंपनी के बिजनेस के बारे में। तो ये कंपनी ब्रांडिंग और डिस्ट्रीब्यूशन करती है इलेक्ट्रॉनिक प्रोडक्ट्स के अंदर, जैसे mobile phone, smart watch, mobile accessories, smart watches, smart wearables, neck bands, earphones, Bluetooth speaker. तो इस तरह की प्रोडक्ट्स के अंदर ये कंपनी डिस्ट्रीब्यूशन का काम और ब्रांडिंग का काम करती है। इस कंपनी के करीबन 1200 से ज़्यादा सर्विस सेंटर्स है, 800 से ज़्यादा डिस्ट्रीब्यूटर्स है और करीबन 24,000 रिटेल स्टोर में 300 से ज़्यादा प्रोडक्ट्स इनके अवेलेबल है। इस कंपनी के पैन इंडिया के अंदर 100 मिलियन से ज़्यादा यूजर्स है। तो आप लोगों को कंपनी का बिजनेस समझ में आ गया होगा। तो अब इस कंपनी के फाइनेंशियल्स देख लेते हैं। तो मार्च 2021 के अंदर इस कंपनी की टोटल एसेट थी 10 लाख की, जो कि इस साल बढ़कर हो गई है 7000 लाख रुपए की। वही रेवेन्यू की बात करें तो 2021 में इस कंपनी का टोटल रेवेन्यू जीरो था, पर इस साल इस कंपनी का टोटल रेवेन्यू है छब्बीस हज़ार चार सौ छत्तीस लाख रुपए का। प्रॉफिट की बात करें तो मार्च 2021 में माइनस दो लाख का प्रॉफिट इस कंपनी को हुआ था, यानी कि कंपनी को नुकसान हुआ था। पर वही इस साल कंपनी ने सात सौ सत्तानवे लाख रुपए का प्रॉफिट बुक किया है। कंपनी के ऊपर अगर उधारी यानी कि बोरिंग्स की बात करें, दो हज़ार चौरासी लाख रुपए की कंपनी के ऊपर उधारी है। और इस कंपनी के पास रिजर्व कैश की बात करें तो तेरह सौ उनहत्तर लाख रुपए की रिजर्व कैश इस कंपनी के पास फिलहाल है। अगर इस कंपनी का प्रॉफिट और रिजर्व कैश मिला दे तो ये कंपनी अपनी उधारी आराम से चुका सकती है। तो फाइनेंशियल तो बहुत अच्छे है कंपनी के, लेकिन लास्ट टू इयर्स में ही इस कंपनी ने अच्छी खासी ग्रोथ दिखाई है। इससे पहले इस कंपनी ने कुछ अच्छी खासी ग्रोथ नहीं दिखाई है और कंपनी को ज़्यादा टाइम भी नहीं हुआ है, लगभग तीन ही साल हुए इस कंपनी को स्टार्ट हुए। एसेट के अंदर और रेवेन्यू के अंदर इस कंपनी ने शानदार ग्रोथ दिखाई है पिछले दो साल के अंदर। अगर इस कंपनी के पीयर कंपैरिजन्स की बात करें तो कोई भी लिस्टेड प्लेयर नहीं है पीयर कंपैरिजन्स के लिए। इस कंपनी का पी है तेरह पॉइंट पैंतालीस का और मार्केट कैप है एक सौ बयानवे करोड़ रुपए की। कंपनी का रिटर्न ऑन नेटवर्थ है सत्तावन पॉइंट इकहत्तर का, जो कि बहुत ही शानदार है। कंपनी का डेप्ट टू इक्विटी रेशो है एक पॉइंट इक्यावन का, जो कि ज़्यादा नहीं है, ठीक ही है इस कंपनी के हिसाब से। कंपनी के आर ओ ई है सत्तावन पॉइंट इकहत्तर की और कंपनी का ई पी एस है छः पॉइंट चौरासी का। ये तो हो गए फाइनेंशियल्स। अब कंपनी के आईपीओ की डिटेल्स देख लेते हैं, इसके बाद जानेंगे आईपीओ में अप्लाई करें या नहीं। तो आईपीओ का टोटल इशू साइज है पचास पॉइंट सतहत्तर करोड़ रुपए का, जो कि पूरा फ्रेश इशू होने वाला है। आईपीओ लिस्ट होगा एनएसई की एसएमई प्लेटफॉर्म पर। आईपीओ के शेयर की फेस वैल्यू है दस रुपये पर शेयर। रिटेल के लिए इस आईपीओ में रिजर्वेशन है पैंतीस परसेंट का और पचास परसेंट का क्यूआईबी के लिए और एचएनआई के लिए पंद्रह परसेंट का। एक लॉट में होंगे बारह सौ शेयर, जिसके लिए आपको लगेंगे एक लाख दस हज़ार चार सौ रुपये। आईपीओ की ओपन डेट है पंद्रह सितंबर, क्लोज डेट है बीस सितंबर, अलॉटमेंट डेट है पच्चीस सितंबर और लिस्टिंग डेट है अट्ठाईस सितंबर। और जिनको आईपीओ नहीं लगा उनको छब्बीस सितंबर तक अकाउंट में रिफंड मिल जाएगा।
आईपीओ से पहले इस कंपनी के अंदर प्रोमोटर्स की होल्डिंग थी उनहत्तर पॉइंट पंचानवे परसेंट की, जो कि आईपीओ के बाद रह जाएगी इक्यावन पॉइंट चौपन परसेंट की। तो आप जानते हैं इस आईपीओ में अप्लाई करना चाहिए कि नहीं। देखो दोस्तों, सेक्टर तो बहुत ही बढ़िया है इस कंपनी का और कंपनी ज़्यादा पुरानी भी नहीं है, करीबन तीन साल पुरानी ये कंपनी है और पिछले दो साल के अंदर कंपनी ने बहुत ही शानदार ग्रोथ दिखाई है। एसेट के अंदर भी, प्रॉफिट के अंदर भी और रेवेन्यू के अंदर भी इस कंपनी ने बहुत ही शानदार ग्रोथ दिखाई है। लेकिन जिस सेक्टर में ये कंपनी काम करती है, इलेक्ट्रॉनिक सेक्टर, उसमें ना कंपटीशन बहुत ही ज़्यादा रहता है। बहुत सारी बड़ी कंपनियां भी है, लिस्टेड प्लेयर है, अनलिस्टेड प्लेयर है, उसके बाद छोटे दुकानदार भी है। तो कंपटीशन की कोई कमी नहीं मिलेगी आपको इस सेक्टर में, भर भर के कंपटीशन इस सेक्टर में है। इस आईपीओ में लॉन्ग टर्म में इन्वेस्ट करना थोड़ा रिस्की हो जाता है, लेकिन लिस्टिंग गेन के हिसाब से आप इसमें ज़रूर इन्वेस्ट कर सकते हैं। लिस्टिंग गेन आपको इस आईपीओ में आराम से मिल जाएगा। फिलहाल इस आईपीओ का जीएमपी 40% के आसपास है, तो आप इसमें अप्लाई जरूर कर सकते हैं लिस्टिंग गेन के हिसाब से। बाकी लॉन्ग टर्म में तो इतना कुछ खास नहीं है कंपनी के अंदर, और कंपनी कुछ ऐसा यूनिक प्रोडक्ट भी नहीं तैयार करती है जिसकी वजह से हम लॉन्ग टर्म में इन्वेस्ट करें। तो सबसे बढ़िया स्ट्रैटेजी होगी कि हम इसमें लिस्टिंग गेन के हिसाब से इन्वेस्ट करें और लिस्टिंग गेन लेके बाहर निकल जाए। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और नोटिफिकेशन बेल को ऑल में सिलेक्ट करके जरूर जाइए। Thank you.